दोस्तों, मैं लाल द्विवेदी फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल के स्वागत करता हूँ। होप आप स्वस्थ होंगे। आज जो खास वीडियो हमने जो अभी रिसेंटली जो FPO आया है, जिसके बारे में सबको आ, सब मतलब आप बोल सकते हैं कि सब जानना चाहते हैं, उस FPO का हम, हम बताएंगे। जिस कंपनी का नाम है, जिस IPO आया, FPO आया है, उसका नाम है Ruchi Soya Limited. और ये Ruchi Soya Limited एक ऐसे ग्रुप से आ, आ, जो बिलोंग करती है जो एक इंडिया की लीडिंग एफएमसीजी और आप बोल सकते हैं मेडिकल्स और, और आयुर्वेदिक मेडिकल्स और सब उसमें भी मतलब बोल सकते हैं लीडिंग है। तो आज इस ग्रुप का नाम है पतंजलि ग्रुप, जो बाबा रामदेव और उनके सहयोग से ये जो ग्रुप चलता है। तो इस ग्रुप के बैकिंग में ये कंपनी है। तो इस कंपनी के बारे में हम IPO के बारे में जानेंगे, इसकी डिटेल जानेंगे। इसके बाद इसमें आप, इसको मैं आपको अप्लाई करना है कि नहीं करना है, तो आप जरूर वीडियो के अंत तक बने रहिए। और FPO क्या होता है वो आपको अगर मालूम नहीं है तो आप नीचे दी गई लिंक में जाके चेक कीजिए कि FPO और IPO में क्या डिफरेंस है और इसका मतलब क्या होता है। और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपका बटन लाल है तो उसको जरूर उस पर क्लिक करके उसे सब्सक्राइब कीजिए और घंटी बटन को दबाइए ताकि आपको जैसे हमारे जो नए वीडियो आएंगे आप तक पहुंचते रहे। So let's start today video. जो कंपनी का जो IPO ट्वेंटी फोर आज से स्टार्ट हो गया है, ट्वेंटी एट तक रहने वाला है। और book built I issue IPO दो रुपये का इनका पर ये जो शेयर है दो रुपये का है। और इसके IPO के प्राइस में इन्होंने सिक्स फिफ्टीन से सिक्स फिफ्टी पर रखा हुआ है, मतलब छः सौ पंद्रह से छः सौ पचास के बीच में रखा हुआ है। मार्केट लॉट जो है एक लॉ, एक लॉट जो है वो ट्वेंटी वन शेयर्स का है। M S B S C N S C दोनों पर लिस्ट होगी। इक्विटी शेयर जो, जो four thousand three hundred, sorry, ये जो इश्यू साइज जो है वो फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड करोड़ का है। और ये पूरा का पूरा पैसा FPO का है, जो पैसा है कंपनी के हाथ में जाएगा। और इसमें जो क्यूआईबी की क्यूआईबी के लिए उन्होंने फिफ्टी परसेंट रखा हुआ है, रिटेल के लिए थर्टी फाइव परसेंट रखा हुआ है, N I H N I जो है उनके लिए फिफ्टी परसेंट रखा हुआ है। कंपनी का अगर ये जो अगर अलॉटमेंट रहेगा वो थर्टी फर्स्ट मार्च तक आ जाएगा FPO का। और लाइव लिस्टिंग जो है वो आपको छः अप्रैल को आसपास दिखेगी। और Ruchi Soya के अगर, अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो एक लॉट में आपको ट्वेंटी वन शेयर मिलेंगे, जिसके लिए तेरह हज़ार छः सौ पचास मतलब वन थ्री सिक्स फाइव जीरो का आपको इन्वेस्टमेंट करना है। और मैक्सिमम आप चौदह लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए आपको one lakh ninety one thousand one hundred, one nine one one double zero इतना आपको इन्वेस्टमेंट करना है। आज की तारीख में अगर प्रमोटर की होल्डिंग देखें तो लगभग नाइन्टी नाइन परसेंट मतलब पूरी होल्डिंग जो है वो प्रमोटर के हाथ में है। और इस FPO के बाद लगभग एटी वन परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर के हाथ में रहेगी, मतलब फिर भी प्रमोटर की अपनी खुद की मेजोरिटी रहेगी। इसके बाद इस FPO का जो ऑब्जेक्टिव जो है कंपनी का जो है, इसमें जो ये जो IPO जो FPO लाया है फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड का, उसमें से दो हज़ार छः सौ तिरसठ करोड़ जो है वो रीपेमेंट ऑफ जो बोरिंग जो है इनकी उसमें जाएगी, कंपनी अपनी रिपेमेंट करेगी, जिसमें प्रमोटर ग्रुप की कंपनियां हैं उनको प्रीमियम जो उन्होंने जो बोरिंग उस टाइम दी होगी जब एक्विजिशन के टाइम में, वो बोरिंग जो है उसका वो रिपेमेंट होगा। और फाइव नाइन्टी थ्री मतलब लगभग छः सौ करोड़ के आसपास जो पैसा रहेगा वो पैसा जो है वर्किंग कैपिटल के लिए यूज़ होगा। और बाकी जो पैसा बचेगा वो पूरा का पूरा पैसा जो है वो जनरल कॉर्पोरेट पर्पज़ के लिए यूज़ होगा। सो, इस तरह से कंपनी का जो ये, ये पैसे का यूटिलाइजेशन इस FPO के थ्रू होने वाला है। कंपनी के अगर हम बिजनेस को समझें तो कंपनी जो है एक, एक बहुत पुरानी नामचीन कंपनी है, नाइनटीन एटी सिक्स पे इसका इंकॉर्पोरेशन हुआ था इस Ruchi Soya Industries का। ये एक टाइम में बहुत अच्छी कंपनी थी, बट कंपनी के मैनेजमेंट के मिसमैनेजमेंट के कारण और, और अत्यधिक लोन लेने के कारण और बोरिंग होने की वजह से इस कंपनी का आप बोल सकते हैं दिवालियापन हो गया था। फिर एनसीएलटी में ये कंपनी गई थी और इसके बाद इसके जब क्रेडिटर्स और सब मिल के जो एनसीएलटी के मिल के इसका वापस पुनर् पुनरुद्धार किया। और इसके लिए जो ये पतंजलि ग्रुप है उन्होंने चार हज़ार तीन सौ पचास करोड़ रुपया 2019 में इसके लिए दिया और जितने भी सेटलमेंट करने थे क्रेडिटर्स के सबके करके फिर इस कंपनी को एक्वायर इस, इसका जो ब्रांडिंग है जो न्यूट्रेला और ये रुचि सोया जो है वो पूरा ब्रांडिंग उन्होंने खरीद लिया। इसके बाद ये कंपनी जो अगर देखेंगे तो कंपनी लीडिंग है अपना ऑयल सेक्टर में, एडिबल ऑयल सेक्टर में। आप बोल सकते हैं कि अडानी विलमार और इस कंपनी से इस कंपनी से कंपटीशन ज़्यादा मिलता है। और लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर सोया फूड्स के इसमें ये आ, बोल सकते हैं कि अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम मतलब प्रोडक्शन से लेके सेलिंग तक पूरा जो प्रोसेस है वो रुचि सोया खुद करती है। इसके बाद कंपनी के अगर हम बहुत सारे जैसे प्रोडक्ट्स है, जैसे एडिबल ऑयल प्रोडक्ट्स है, उसके बाय प्रोडक्ट्स है, ओलियो केमिकल्स है, टेक्सचर सोया प्रोटीन है, हनी है, आटा है, oil palm plantation, biscuit, cookies, rusk, noodles, breakfast, breakfast cereals और बाद में आप बोल सकते हैं वेलनेस के रिलेटेड जितने प्रोडक्ट्स है जितने कंज्यूम करते हैं। फिर इसके बाद कंपनी एक रिन्यूएबल एनर्जी में भी अभी इस, इस करंट ईयर में से चली गई है। और कंपनी का जो आपने ब्रांड भी देखा होगा न्यूट्रेला करके जो ब्रांड है वो दिखता है आपको। न्यूट्रेला हाई प्रोटीन चक्की आटा भी आता है, न्यूट्रेला हनी भी आता है, न्यूट्रेला के नूडल्स भी आते हैं। और इसके बाद कंपनी के और भी ब्रांड है जैसे महाकोश, रुचि स्टार, सोयामम, तुलसी, सनरिच, रुचि सनलाइट, केकमो, पफमो, कुकीमो, मो क्रीम, बेकमो, ये सब ये सब कंपनी के ब्रांड हैं। कंपनी के अगर हम देखें तो कंपनी का जो कंपनी पाम ऑयल प्लांटेशन में बहुत लीडिंग है इंडिया में और गवर्नमेंट ने इसको इसके लिए बहुत सपोर्ट किया है ताकि इंडिया की जो ऑयल रिक्वायरमेंट है वो ये कंपनी फुलफिल कर पाए और जो हमें जो डिपेंडेंसी थी अदर कंट्रीज़ पे वो हमारी कम हो जाए। और ये कंपनी जो है बहुत सारी कंपनी में एक्सपोर्ट भी अच्छा खासा कर रही है, लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है ऑयल मिल्स में। और जो इसमें ये एक्सपोर्ट में आप देखेंगे तो Vietnam, Japan, Indonesia, Malaysia, South Korea, Europe और मिडल ईस्ट ऐसी सब कंपनीज में भी ये दे रही है और इसको हाईएस्ट मैन्युफैक्चर एक्सपोर्टर का अवार्ड भी मिला है। और इसके बाद देखें तो कंपनी के पास 22 मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है जिसमें से टोटल रिफाइनिंग ग्यारह हज़ार टन पर डे का होता है। करंटली 60 प्लांट अभी ऑपरेशनल है। इसके बाद कंपनी के पास सौ सेल डिपोट्स है, four seven sixty three distributor है और four lakh fifty seven thousand seven eighty eight के रिटेल आउटलेट्स है। इसके बाद कंपनी का जो रिन्यूएबल एनर्जी की मैंने आपको बात की, ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर कंपनी इसमें सक्सेसफुल होती है और और आगे बढ़ती है तो मेरे लिए मुझे लगता है कि कंपनी के लिए प्लस पॉइंट होगा। इसमें इन्होंने मार्च सितंबर सॉरी सितंबर 21 तक इन्होंने टोटल 84.6 मेगावाट का अक्रॉस द जो इनके सिक्स लोकेशन है जहाँ पे ये इलेक्ट्रिसिटी जो जनरेट कर रही है वो खुद के लिए यूज़ के लिए भी, जिससे इनके कॉस्ट भी रिडक्शन हो जाएगी और जो कार्बन फुटप्रिंट है वो भी कम हो जाएगा। इसके साथ साथ वो सेल भी कर रही है तो मतलब और भी एक्स्ट्रा इनकम ये ऐड कर सकती है अगर कैपेसिटी और बढ़ाती है तो। तो इस तरह से कंपनी का बिजनेस मॉडल है। इसके बाद कंपनी के अगर प्रमोटर की बात करें तो कंपनी के जो प्रमोटर है वो आपने पतंजलि ग्रुप तो है ही है, उसके जितनी भी कंपनी जैसे पतंजलि परिवहन प्राइवेट लिमिटेड, पतंजलि ग्राम उद्योग न्यास, Ruchi Soya Industries Limited beneficiary trust, yoga का संस्थान, आचार्य बालकृष्ण जो उनके पतंजलि के जो संस्थापक है और इसके कंपनी के एमडी और सीईओ भी है। और इसके बाद पतंजलि पेया private limited, Patanjali biscuit limited, इस तरह की जितनी भी पतंजलि और सब्सिडी जितनी भी है वो सब इसके प्रमोटर्स में आती है। और इन प्रमोटर्स से इनको अच्छा खासा बिजनेस भी मिलता है। जैसे पतंजलि बिस्कुट का एग्जाम्पल लेता हूँ, अगर पतंजलि बिस्किट जो बेचती है माल जो अपने नाम पे, उसका प्रोडक्शन जो है रुचि सोया करती है, जो सेल पे है इनको रॉयल्टी मिलती है। तो ये एक बहुत अच्छा मॉडल ये पतंजलि ने रुचि सोया के साथ बनाया है। ऐसे कई प्रोडक्ट्स है जो रुचि सोया बनाती है पतंजलि के लिए और उस पर वो रॉयल्टी जनरेट करती है। तो इस तरह से पतंजलि के थ्रू मिल के ये कंपनी अच्छा खासा अपना जो बिजनेस मॉडल बना रही है। इसके बाद देखें तो कंपनी के अगर हम फाइनेंशियल पे आए तो कंपनी के फाइनेंशियल, आप जब कंपनी की हालत बहुत ख़राब थी तो तभी रेवेन्यू जो है बारह हज़ार उनतीस करोड़ का था, दो हज़ार उन्नीस में बारह हज़ार आठ सौ उनतीस करोड़ का बढ़ गया और 2020 में तेरह हज़ार एक सौ पचहत्तर करोड़ का हुआ, 2021 में सोलह हज़ार तीन सौ तिरासी करोड़ का हुआ और 2022 जो सिक्स मंथ का अभी जो इन्होंने डेटा दिया है वो ग्यारह हज़ार तीन सौ सात करोड़ का दिया है। इसके बाद प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखेंगे तो उस टाइम 2018 में इस कंपनी ने 5,500 करोड़ के आसपास लगभग लॉस किया था। 2019 में 34 करोड़ का प्रॉफिट किया था। 2020 में सेवन सेवन वन फाइव का प्रॉफिट किया। इस सेवन सेवन वन फाइव में सात जो इसमें सात हज़ार सात सौ पंद्रह का जो प्रॉफिट किया था उसमें से सात हज़ार चार सौ नब्बे जो है वो उस वो एक एक्सेप्शनल इनकम जो है जो इसमें से जितने भी राइट बैक किए थे वो इनकम के ऐड होने से हुआ था। और 2021 में छः सौ इक्यासी करोड़ का इन्होंने प्रॉफिट किया और 2022 में अभी जो छः मंथ का जो बिजनेस हुआ है वो 338 करोड़ का इन्होंने प्रॉफिट किया है। तो इसके इसके हिसाब से देखा जाए तो कंपनी जो धीरे धीरे आफ्टर जो इनका जो पतंजलि के साथ मिलने आ, मिलने से कंपनी जो परफॉर्मेंस जो है प्रॉफिट वाइज और रेवेन्यू वाइज अच्छा कर रही है और शायद हो सकता है कि इससे आगे और भी इसे लीडिंग एफएमसीजी बनने में हेल्प कर पाए। इसके बाद देखेंगे तो कंपनी के इसके बाद देखेंगे तो कंपनी का जो एवरेज ईपीएस है वो 321.23 है। एवरेज रिटर्न ऑन नेटवर्थ जो है वो 2027 पॉइंट परसेंट है। जो एक्स्ट्रा जो इनकम जो 2020 में जो जो सॉरी जो हुई थी वो राइट बैक करने की वजह से उसके वजह से है। और प्राइस टू बुक वैल्यू जो है 4.37 के आसपास आता है। एनएवी जो है 148.82 के आसपास है। ये सितंबर 30 का जो डेटा उसके हिसाब से है। इसके बाद कंपनी का जो पी जो आता है वो 30.86 आता है। अगर अपने इनके पीयर्स जो है जिसमें नेस्ले इंडिया है, ब्रिटानिया है, एग्रोटेक फूड्स है, गोदरेज एग्रोवेट है, मैरिको है, इनसे अगर कंपेयर करें तो ये जिनका जो पी है लगभग बहुत ही मतलब रीजनेबल दिखता है। उनके जो पी है, जैसे अभी समझो नेशनल का एग्जांपल लेते हैं तो उसका पी जो है वो लगभग 50 के आसपास है। ब्रिटानिया का पी जो है सिक्सटी सेवन के आसपास है।
नेक्स्ट इसका एग्रोटेक का सेवेंटी नाइन्टी नाइन के आसपास है। तो इस तरह से देखा जाए तो उसका जो पी जो दिख रहा है अपना एफ Ruchi Soya का, वो थोड़ा रीजनेबल लगता है। इसके बाद कंपनी के अगर हम इसके बाद देखें तो कंपनी का जो जो अभी जो एंकर बुक का जो रोड शो हुआ उसमें कंपनी ने लगभग one two nine zero crore का इन्होंने अपना एंकर बुक इसमें फुलफिल किया है, जिसमें से कम जो जिन्होंने इन्वेस्टमेंट किया उसमें S B I life insurance है, अगर डोमेस्टिक में देखें तो H D F C life insurance है, कोटक म्यूचुअल फंड है, U T I mutual fund है, फिर इसके बाद एल्केमी इंडिया है, ए जी डायनामिक्स फंड है, trust Birla Aditya Birla Sun Life trustee है। इस तरह के जितने भी कंपनी जो है उन्होंने इन्वेस्ट किया है। तो देखा जाए तो कंपनी को अच्छा खासा मतलब आप बोल सकते हैं कि आईपीओ का लगभग थर्टी परसेंट का रिस्पॉन्स रुचि इसमें एंकर बुक से मिला है। इसके बाद कम इसके बाद देखें तो कंपनी का अगर हम रिसेंटली जो शेयर प्राइस खुद का जो अभी लिस्टेड है उसका देखें तो लगभग जैसे ही एक आईपीओ का जो आया, जबकि B D H P file हो गया, उसका अप्रूवल मिल गया है, तभी शेयर लगभग ग्यारह सौ रुपये के आसपास टच होके आया है और आज की तारीख में लगभग एट सेवेंटी थ्री के दौरान में ये ट्रेड कर रहा है। मतलब उसके बाद क्या हुआ, जब प्राइस का मालूम पड़ा कि सिक्स फिफ्टी इन्होंने बेस प्राइस रखा है, मतलब डिस्काउंटेड प्राइस पर रखा हुआ है, मैनेजमेंट चाहता तो सात सौ आठ सौ रुपया ले सकता था, बट मैनेजमेंट ने यहाँ पे थोड़ा गैप रखा ताकि जो इन्वेस्टर है उनको कमाने को मौका मिल सके। तो मैनेजमेंट चाहता तो और भी ज़्यादा पैसा और भी ज़्यादा प्राइस में रख सकता था। तो ये एक मैनेजमेंट का मुझे एक पॉइंट अच्छा लगा और ये अच्छा खासा इन्होंने डिसीजन लिया कि ताकि इन्वेस्टर को कमाने को मौका मिल सके। तो अभी एट सेवेंटी थ्री रुपीज़ का प्राइस चल रहा है, आगे जाके शायद इस आईपीओ के बाद प्राइस का एडजस्टमेंट हो सके, तो इसलिए आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करते वक्त ये पॉइंट का बहुत ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। कंपनी के अगर हम मोटा मोटी अगर रिव्यू ले तो कंपनी का रिव्यू ऐसा देखा जाए तो कंपनी अगर लंबे होरिजन तक देखे तो कंपनी बहुत अच्छी दिखती है और आफ्टर पतंजलि के एक्विजिशन के बाद कंपनी जो है अपनी डायनामिक और एक्सपांशन मोड पे चली गई है। इसमें देखें तो कंपनी ने <clears throat> लीडिंग एफएमसीजी बनने का बहुत दमखम रखती है और आगे जाके बहुत अच्छा खासा कर सकती है। इसके बाद कंपनी का जो ऑयल प्लांट प्लांटेशन जो है वो भी अगर उनका लीडिंग हो मतलब लीडिंग में है उसमें और, और उसमें और अपनी कैपेसिटी बढ़ाने वाली है। विंड एनर्जी में एंटर हो गई है, उसमें भी अपना कैपेसिटी बढ़ाने वाली है। स्ट्रॉन्ग एक्सटेंसिव नेटवर्क है इनका अपना जो सेल्स और डिस्ट्रीब्यूशन का। लीडरशिप जो अभी इनको मिली है वो पूरी एक्सपीरियंस है, उनके पास अच्छा खासा आप बोल सकते हैं कि एक बेस है। मतलब आप उन सिर्फ ये सिर्फ इनके पास कंज्यूमर ही नहीं है, बट इनके खुद के अपने अनुयायी भी है जो इनको फॉलो करते हैं, तो उस प्रोडक्ट्स को लेके भी ये इनका मतलब आप बोल सकते हैं कि यूज़फुल होएगा उनके लिए। और जो इनको जो इनको जो जिस मोटिव से जो जो इनके मैनेजमेंट काम कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि आगे जाके इंडिया का ये लीडिंग एफएमसीजी होगा और जितने भी बाहर के एफएमसीजी है उनके लिए एक अच्छी खासी चुनौती ये जो कंपनी है दे सकती है। सो, मुझे लगता है कि इस शेयर में आपको लॉन्ग टर्म होरिजन से करना चाहिए। अभी शॉर्ट टर्म में मैं इसलिए आपको अवॉइड करने के लिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी मार्केट में जो है यूक्रेन और रशिया का भी युद्ध चल रहा है, तो उसके वजह से भी थोड़ा उठापटक रहेगी और अभी इसको देख इसकी रिस्पॉन्स में अभी इसमें सुस्ती शायद रह सकती है। आपको ज़्यादा लंबा प्रीमियम जो है इस लिस्टिंग या शॉर्ट शॉर्ट गेम में नहीं मिलेगा, पाँच से दस परसेंट शायद से ज़्यादा से ज़्यादा मिल जाए। बट अगर आपको अच्छा खासा इसमें पैसा बनाना है तो आप में इसको लॉन्ग टर्म बना रहना पड़ेगा। और अगर आप शॉर्ट टर्म या लिस्टिंग गेन के लिए आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप जरूर अपने FINANCIAL कंसल्टेंसी से गाइडलाइंस लीजिए और उसके बाद ही आप इन्वेस्ट कीजिए। सो होप सो आपको ये वीडियो बहुत ही अत्यंत महत्वपूर्ण लगी होगी, तो आप जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि जल्द से जल्द इस वीडियो, इस FPO के बारे में लोगों को पता चल सके और वो अपना इन्वेस्टमेंट कर सके और इन्वेस्टमेंट का डिसीजन ले सके। So thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।